Hi, this is N H Green from Green English. आज हम सीखेंगे PHRASAL VERB किसे कहते हैं। जब VERB का कॉम्बिनेशन एडवर्ब के साथ हो तो उसे हम PHRASAL VERB या VERBAL PHRASE कहते हैं। ऐसे PHRASAL VERB में एडवर्ब जो होता है वो प्रीपोजिशनल एडवर्ब का काम करता है, इसलिए इसे कभी-कभी हम ADVERBIAL PARTICLE भी कहते हैं। जैसे, अ, गेट अप, CALL OFF. और जब VERB के कॉम्बिनेशन में PREPOSITION हो तो उसे हम प्रीपोजिशनल VERB कहते हैं, जैसे कॉल ऑन, अप्लाई फॉर। वैसे हमने अप्रोप्रिएट जो PREPOSITION पढ़ा है जिसमें VERB के साथ कुछ अप्रोप्रिएट, अ, PREPOSITION आते हैं वो, अ, PREPOSITIONAL VERB होते हैं, जैसे गिव अप, ये सारे PREPOSITIONAL VERB हैं। यहाँ पर हम एक चीज़ देखते हैं कि PHRASAL VERB में जो वर्ड इस्तेमाल होते हैं, अगर उन वर्ड के मीनिंग को अगर हम जानते भी हों तो उसका मीनिंग निकालना काफ़ी मुश्किल होता है। जैसे CALL OFF, कॉल बुलाना, ऑफ मीन्स बंद करना। तो यहाँ पे CALL OFF का जो मतलब होता है समाप्त करना, ख़त्म करना। जैसे the strike has been called off. Call in बुलाना, ये दोनों वर्ड की मीनिंग से इसका मीनिंग जो है बिल्कुल अलग है, सेंस अलग है। Call in the doctor at once. तो यहाँ पर हम अगर हमें, अ, PHRASAL VERB जो है वो हमें याद करना होगा, क्योंकि वर्ड के मीनिंग को जानते हुए भी हम उस मीनिंग तक नहीं पहुँच पाएँगे। PHRASAL VERB का इस्तेमाल जो है हम इनफॉर्मली करते हैं और एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत ही, अ, एसेंशियल है। आजकल नोटिस के अंदर इवन हम ऑफिशियली भी इसका इस्तेमाल देखते हैं। तो हम PHRASAL VERB वैसे VERB को कहेंगे जिसमें VERB के साथ एडवर्ब का कॉम्बिनेशन हो, जैसे टेकन ऑफ, सिट डाउन। दूसरा जिसमें VERB के साथ PREPOSITION का कॉम्बिनेशन हो, जैसे लुक आफ्टर, एक्ट ऑन। और तीसरा जिसमें VERB के साथ एडवर्ब और फिर PREPOSITION का कॉम्बिनेशन हो, जैसे डू अवे विथ, इसका मतलब होता है हत्या करना, पुट अप विथ बर्दाश्त करना, लुक डाउन अपॉन नफरत करना। अब PHRASAL VERB में हम कैसे पहचानेंगे कि VERB के बाद आने वाला वर्ड PREPOSITION है या एडवर्ब है? तो बिल्कुल सिंपल तरीके से हम इसे पहचान सकते हैं। अगर VERB PREPOSITION का जो कॉम्बिनेशन है वो हमेशा ट्रांजिटिव VERB की तरह काम करेगा, यानी यह ऑब्जेक्ट लेगा।
एग्जाम्पल हम देखते हैं, the thief broke into the house. तो यहाँ द हाउस जो है ऑब्जेक्ट है और ब्रेक इनटू ये ट्रांजिटिव VERB है और ट्रांजिटिव VERB जो है ऑब्जेक्ट लेता है। तो जब ये ऑब्जेक्ट लेगा तो यहाँ ब्रेक इनटू में इनटू का जो इस्तेमाल हुआ है वो PREPOSITION की तरह इस्तेमाल हुआ है। Look up this word in dictionary, तो लुक अप, अप यहाँ PREPOSITION की तरह इस्तेमाल हुआ है क्योंकि यहाँ पे ये, अ, ये ऑब्जेक्ट लिया है दिस वर्ड। अगर VERB जो है एडवर्ब के कॉम्बिनेशन के साथ हो तो वो इंट्रांजिटिवली काम करेगा, वहां पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं लेगा। जैसे लुक आउट, तो यहाँ आउट जो है वो एडवर्ब का काम कर रहा है। I get up at, uh, six o'clock. कभी-कभी क्या होता है, PHRASAL VERB दो मीनिंग रखते हैं या उससे ज़्यादा भी रख सकते हैं, दो तरह से काम करते हैं। यह, अ, ट्रांजिटिव VERB की तरह भी काम कर सकता है, ऑब्जेक्ट भी ले सकता है और इंट्रांजिटिव VERB की तरह भी काम कर सकता है। जैसे अगर हम टेक ऑफ लें तो टेक ऑफ, अब टेक ऑफ योर हैट, यहाँ पे टेक ऑफ का मतलब हुआ रिमूव करना। The plane took off at 5 P M, यहाँ उड़ने के सेंस में है। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। अब PHRASAL VERB पे जो, अ, मैं अगली वीडियो जो बनाऊंगा उसमें, अ, पर्टिकुलर VERB को लेकर जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं उनको लेकर मैं, अ, वीडियो बनाऊंगा और बहुत जल्द ही बनाऊंगा।